इस वीडियो में बात करेंगे सोलर वाटर हीटर के बारे में। सोलर वाटर हीटर क्या होता है, कैसे ये काम करता है, इसका इंस्टॉलेशन प्रोसेस क्या रहती है, वारंटी कितनी मिलेगी। अगर आप अपने घर के लिए सोलर वाटर हीटर खरीद रहे हैं तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और क्या आपको एक सोलर वाटर हीटर खरीदना चाहिए या फिर नहीं, ये पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी, तो वीडियो पूरा देखें। फर्स्ट बात करें सोलर वाटर हीटर क्या होता है। जैसा नाम से पता चल रहा है, यह solar एनर्जी की मदद से पानी को गर्म करता है। यहाँ पर जो Working की प्रोसेस है काफ़ी सिंपल होती है। एक पानी का टैंक होता है जिसके अंदर इंसुलेशन किया हुआ होता है, जिससे जो अंदर का पानी होता है उसका टेम्परेचर कांस्टेंट रहे। साथ में यहाँ पर solar कलेक्टर्स लगाए हुए होते हैं जो सनलाइट को एब्जॉर्व करते हैं और अंदर के पानी को गर्म करते हैं। अब यहाँ पर इसको इस वे में लगाया जाता है कि टैंक को थोड़ी हाइट पे लगाया जाता है और ट्यूब्स को नीचे की साइड में लगाया जाता है, जिससे यहाँ पर जो पानी है उन ट्यूब्स के अंदर आता रहे और गर्म होकर ये वापस टैंक में चला जाए। अब यहाँ पर किसी भी टाइप की इलेक्ट्रिसिटी या मोटर को काम में नहीं लिया जाता है, पानी ऑटोमेटिकली टैंक में अपने आप चला जाता है। अब ये प्रोसेस कैसे होती है, तो इसका बेसिक रीज़न है कि जो हॉट वाटर होता है या गर्म पानी है उसकी डेंसिटी कम होती है, जिस वजह से वो पानी हल्का होता है और अपने आप धीरे धीरे टैंक में चला जाता है और ठंडा पानी उन ट्यूब्स के अंदर आने लगता है। इसका एग्जाम्पल आप देखें तो अगर आप गैस के ऊपर पानी गर्म करेंगे तो आप नोट करेंगे, अगर आप गिलास में पानी को गर्म करते हैं तो पहले ऊपर का पानी गर्म होता है, उसके बाद में नीचे का पानी गर्म होगा। तो यही चीज़ यहाँ पर भी होती है, जिस वजह से ये पूरा फंक्शनैलिटी काम करती है। इसके बाद बात करें टाइप्स की, तो सोलर वाटर हीटर दो टाइप के होते हैं, जिसमें फर्स्ट है ETC evacuated tube collectors, इसे वैक्यूम ट्यूब भी बोला जाता है, साथ में FPC यानी कि फ्लैट प्लेट कलेक्टर्स। अब दोनों ही जो टाइप के सिस्टम होते हैं इनके अपने अपने बेनिफिट्स होते हैं। अगर बात करें ETC की तो इनकी Price कम होती है, यहाँ पर हीट जनरेशन काफ़ी आपको अच्छा मिलता है और साथ में यहाँ पर जो Maintenance होता है वो भी ईजी होता है, आप खुद से इनको क्लीन कर सकते हैं। वहीं बात करें फ्लैट प्लेट कलेक्टर्स की तो इनकी लाइफ ज़्यादा होती है, यहाँ पर ड्यूरेबिलिटी भी आपको अच्छी मिलती है और यहाँ पर भी जो हीट का जनरेशन है वो काफ़ी आपको अच्छा देखने को मिल जाता है। इसके बाद बात करें इंस्टॉलेशन प्रोसेस की, तो solar panel की तरह ही सोलर वाटर हीटर को भी साउथ फेसिंग डायरेक्शन के अंदर इंस्टॉल किया जाता है। अब यहाँ पर जो मेन चीज़ का आपको ध्यान रखना होता है कि सोलर वाटर हीटर और जो पानी की टंकी होगी उन दोनों का लेवल एक नहीं होना चाहिए। आपको हमेशा पानी की जो टंकी होती है उसे दो से चार फीट की हाइट पे लगाना चाहिए, जिससे प्रॉपर यहाँ पर प्रेशर बना हुआ रहे। काफ़ी जगह पर क्या होता है कि यहाँ पे प्रेशर पंप को लगाया जाता है, जिससे जो पानी का अंदर प्रेशर क्रिएट किया जा सके, लेकिन छोटे सिस्टम या फिर रेजिडेंशियल में आपको इसकी इतनी रिक्वायरमेंट नहीं होती है। इसके बाद में अब यहाँ पर जो दोनों ही टाइप के सिस्टम है, इंस्टॉलेशन प्रोसेस दोनों के लिए अलग अलग होती है। अगर आप वैक्यूम ट्यूब के साथ में इंस्टॉल करा रहे हैं तो इनकी इंस्टॉलेशन की प्रोसेस थोड़ी आसान होती है, वहीं फ्लैट प्लेट के साथ में यहाँ पर जो प्रोसेस होती है वो थोड़ी सी यहाँ पर कठिन होती है, उसमें आपको एक से ज़्यादा लोगों की ज़रूरत होती है। अगर आपको इसकी डेडिकेटेड वीडियो चाहिए इंस्टॉलेशन कैसे करना है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हैं।
इसके बाद बात करें सेफ्टी के बारे में तो सोलर panel की तरह ही सोलर वाटर हीटर भी काफ़ी ड्यूरेबल प्रोडक्ट होते हैं। इसमें भी आपको टेम्पर्ड ग्लास देखने को मिल जाता है, जिससे इनकी ड्यूरेबिलिटी काफ़ी हद तक बढ़ जाती है। लेकिन यहाँ पर किसी नुकीली चीज़ या पत्थर लगने की वजह से जो ट्यूब वगैरह होती है वो डैमेज हो सकती है। तो यहाँ पर इस चीज़ का आपको थोड़ा ध्यान रखना होता है। और साथ में अगर आपके एरिया में बंदर वगैरह काफ़ी ज़्यादा आते हैं तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं कि वायर गेज या फिर जाली लगवा सकते हैं, जिससे सोलर वाटर हीटर को प्रॉपर धूप तो मिलती रहेगी और पानी गर्म हो जाएगा, लेकिन बंदर वगैरह अंदर नहीं जा पाएंगे और आपका सोलर वाटर हीटर लंबे समय तक सही तरीके से काम करता रहेगा। नेक्स्ट बात करें Maintenance की, तो solar एनर्जी से रिलेटेड जितने भी प्रोडक्ट होते हैं यहाँ पर हमें क्लीनिंग का काफ़ी ध्यान रखना होता है। आप चाहे सोलर panel इंस्टॉल कराओ या फिर आप सोलर वाटर हीटर इंस्टॉल कराओ, आपको यहाँ पर जो मिट्टी वगैरह होती है उसे रेगुलर बेसिस पे हटाना होता है। अगर आप नहीं हटाओगे तो सोलर panel बराबर बिजली नहीं देगा और सोलर वाटर हीटर से आपको प्रॉपर जो गर्म पानी है वो नहीं मिल पाएगा। तो इन दोनों ही केसेस में आपको क्लीनिंग का ध्यान रखना होता है। अब ये चीज़ डिपेंड करती है कि आपके एरिया के अंदर जो डस्ट है, मिट्टी कितनी ज़्यादा आती है, उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर साफ सफाई करनी होती है। नॉर्मल बताऊं तो आपको वीक में एक बार सोलर panel या फिर सोलर वाटर हीटर इसकी वो जो मिट्टी होती है उसको ऊपर से हटाना होता है, जिससे आपका जो भी सिस्टम है वो एक्यूरेटली काम करता रहे। इसके साथ में यदि आप बोरिंग का पानी काम में लेते हैं तो उस पानी की हार्डनेस काफ़ी ज़्यादा होती है, जिस वजह से आपका जो भी वाटर हीटर होगा इसके अंदर जो ट्यूब होती है और साथ में पाइप के अंदर फ्लोराइड इकट्ठा होने लग जाता है, जिस वजह से आपका जो पानी है वो प्रॉपर गर्म नहीं हो पाता है। तो इसके कारण से यहाँ पर आपको जो है इसकी क्लीनिंग भी टाइम टू टाइम करानी होती है, जिसके अंदर जो अगर आप अगर नॉर्मल एवैक्यूएटेड ट्यूब कलेक्टर्स के साथ में सोलर वाटर हीटर लगाते हैं तो यहाँ पर क्लीनिंग की प्रोसेस थोड़ी ईजी होती है। आप खुद भी चाहें तो उन ट्यूब्स को बाहर निकाल के उन्हें क्लीन कर सकते हैं। अब ये क्लीनिंग की जो रिक्वायरमेंट होती है तीन से चार साल के अंदर होती है, तो इसमें इतना ज़्यादा आपको इसके बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं होती है। इसके साथ साथ सोलर वाटर हीटर में टेम्परेचर कंट्रोल का कोई ऑप्शन नहीं होता है, यानी पानी कितना गर्म होगा इसे हम कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। तो गर्मियों के अंदर जब गर्म पानी की हमें रिक्वायरमेंट ना हो उस टाइम पर solar कलेक्टर्स को हमें कपड़े से ढक के रखना चाहिए, जिससे यहाँ पर जो पानी है वो गर्म ना हो, क्योंकि गर्मियों के अंदर जो टेम्परेचर होता है वो 40 से 45 डिग्री तक चला जाता है। तो ऐसे में जो अंदर का पानी है उसका टेम्परेचर बढ़ते बढ़ते 70 से 80 से लगा के 100 डिग्री तक चला जाता है और कई बार यहाँ पर जो वाटर टैंक होता है उसे भी डैमेज कर देता है। तो हमें इस चीज़ का भी यहाँ पर ध्यान रखना होता है। इसके बाद बात करें यदि आप एक सोलर वाटर हीटर परचेज करें तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। इसमें फर्स्ट होता है यहाँ पे टैंक का मटेरियल, यानी कि जहाँ पर आपका पानी स्टोर होगा उसका मटेरियल क्या है। इसमें मेनली तो एमएस यानी कि जो नॉर्मल लोहा होता है, इसके बाद में गैल्वेनाइज्ड आयरन यानी कि आयरन के ऊपर यानी लोहे के ऊपर एक कोटिंग की जाती है, और लास्ट में होता है यहाँ पर स्टेनलेस स्टील। ये मेनली तीन टाइप के यहाँ पर जो मटेरियल है उन्हें काम में लिया जाता है और साथ में कुछ कंपनीज अलग अलग वाटर रेजिस्टेंस के लिए यहाँ पर कोटिंग भी करती है। अब यहाँ पर अगर आपको प्रीफर करना है तो आपको मेनली स्टेनलेस स्टील को ही प्रीफर करना है, क्योंकि उसके अंदर सबसे कम चांस होंगे यहाँ पे रस्ट होने के या फिर जंग आने के। तो आपको मटेरियल के तौर पे फर्स्ट प्रायोरिटी आपकी यही रहनी चाहिए कि आपको स्टेनलेस स्टील मिले। इसके बाद में आप गैल्वेनाइज्ड आयरन को भी प्रीफर कर सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट चीज़ यहाँ पर होती है वारंटी।
आप कहीं से भी किसी भी कंपनी का सिस्टम खरीदे, वारंटी यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि आपको जितनी ज़्यादा वारंटी मिलेगी उतने ही टाइम तक जो सिस्टम है उसे आप टेंशन फ्री होके काम में ले पाएंगे। तो यहाँ पर वारंटी के अंदर भी कुछ चीज़ें होती है जो आपको ध्यान रखना होता है, वो है कि वारंटी किस टाइप की है, यानी कि आपको वारंटी किस किस प्रोडक्ट की मिल रही है। इसमें जो मेनली आपको यहाँ पर वारंटी देखने को मिलती है वो टैंक के लिए होती है, यानी कि जो वाटर टैंक होता है इसके ऊपर आपको पाँच साल से लगा के दस साल तक की वारंटी देखने को मिलती है। अब यहाँ पर जितनी ज़्यादा वारंटी होगी उतना ज़्यादा आपको बेनिफिशियल ये रहेगा। मैक्सिमम जहाँ तक मैंने देखा है मार्केट में आपको सात साल की वारंटी टैंक के ऊपर दी जाती है। इसके बाद में कुछ एसेसरीज के ऊपर कुछ कंपनी देती है, कुछ कंपनी स्टैंड के लिए भी अलग से वारंटी देती है। तो एक साल से लगा के पाँच साल तक की अदर कंपोनेंट के लिए भी अलग-अलग कंपनी वारंटी देती है। तो यहाँ पर जितनी ज़्यादा वारंटी आपको अलग-अलग कंपोनेंट पे मिलेगी उतना ही ज़्यादा आपके लिए बेनिफिशियल होगा। इसके बाद में तीसरा पॉइंट है, कई सारी कंपनी सोलर वाटर हीटर के अंदर इलेक्ट्रिक हीटिंग रोड का ऑप्शन भी देती है, जिसकी मदद से आप जो पानी है अगर किसी टाइम पे धूप नहीं निकल रही है तो आप इलेक्ट्रिक यानी बिजली की मदद से भी पानी को गर्म कर सकते हैं। तो ये ऑप्शन होना भी एक आपके लिए बेनिफिशियल हो जाता है कि कभी धूप नहीं मिल पा रही या फिर सर्दी का टाइम है, बारिश का टाइम है, आप पानी को गर्म करना चाहते हैं तो आप बिजली की मदद से भी पानी को गर्म कर सकते हैं। नेक्स्ट अब बात करें प्राइसिंग के बारे में कि सोलर वाटर हीटर आप खरीदते हैं तो आपको कितने रुपए यहाँ पर पे करने होंगे। अब यहाँ पर जो Price है वो डिपेंड करते हैं कि आप कौन से मटेरियल का टैंक परचेज करते हैं, इसके अंदर आपको कौन-कौन से एडिशनल यहाँ पर बेनिफिट्स मिल रहे हैं, या फिर जैसे हीटिंग रोड आपको मिलती है साथ में नहीं मिलती है, वारंटी कितनी मिल रही है, कौन सी ब्रांड का है और साथ में आपकी लोकेशन क्या है। इन सभी के बेसिस पे जो Price है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे ऊपर या नीचे हो सकती है। एक बेसिक Price आपको बता के चलो तो सौ अगर लीटर का आप परचेज करते हैं तो इसके लिए आपको पच्चीस हज़ार रुपये यहाँ पर देने पड़ सकते हैं। अगर आप दो सौ लीटर का परचेज करते हैं तो इसके लिए आपको पैंतीस हज़ार रुपये देने पड़ सकते हैं। वहीं तीन सौ लीटर का आप सोलर वाटर हीटर परचेज करते हैं तो इसके लिए आपको पचास हज़ार रुपये तक देने पड़ सकते हैं। नेक्स्ट बात करें क्या आपको सोलर वाटर हीटर परचेज करना चाहिए या फिर नहीं, तो इसका सीधा आंसर है यस, आप परचेज कर सकते हैं, क्योंकि ये काफ़ी सेफ प्रोडक्ट है और साथ में यहाँ पर किसी भी टाइप का पावर कंजप्शन नहीं है। लेकिन इसके बावजूद बात करें यहाँ पे Price वाइज कंपैरिजन की, तो अगर आप इलेक्ट्रिक वाटर हीटर से इसे कंपेयर करते हैं तो इलेक्ट्रिक वाटर हीटर की Price काफ़ी कम होती है। वहाँ पर जहाँ आपको बेस्ट कंपनी का आपको इलेक्ट्रिक वाटर गीज़र चार से पाँच हज़ार में मिल जाएगा, तो यहाँ पर आपको पंद्रह से बीस हज़ार रुपये मिनिमम पे करने होंगे। तो ये चीज़ का आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर आपके घर में पहले से अगर ऑन ग्रिड solar सिस्टम लगा हुआ है जिसकी मदद से आप बिजली का बिल कम कर रहे हैं, तो ऐसे केस में आप इलेक्ट्रिक वाटर गीज़र को भी सेलेक्ट कर सकते हैं और उससे पानी को गर्म कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर आप इंस्टेंटली पानी को गर्म भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके घर में किसी भी टाइप का solar सिस्टम नहीं लगा हुआ है या फिर बैटरी के साथ में आपने solar सिस्टम लगा रखा है, तो ऐसे केस में आप सोलर वाटर हीटर को लगवा सकते हैं। ये आपके लिए एक बेस्ट प्रोडक्ट हो सकता है। तो दोस्तों ये थी यहाँ पर पूरी जानकारी सोलर वाटर हीटर के बारे में। इस वीडियो की मदद से आप अपने घर के लिए एक बेस्ट क्वालिटी का सोलर वाटर हीटर का सिलेक्शन कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आओ तो इसे लाइक कर दीजिए। आपका कोई सुझाव है या आप कोई प्रश्न पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। जय हिंद, जय भारत।